अगर रोज़ की सब्ज़ी खा खा कर हो गए हैं बोर तो ट्राई करिएगा मेरे साथ ये रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी और डिलीशियस है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ arbi ke patte की ये सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी होती है। तो इसको एक बार देखिएगा ज़रूर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए arbi ke patte. तो यहाँ पे मैंने फ्रेश arbi ke patte ले लिए हैं और इसे अच्छी तरह से धो लिया है मैंने। धो लिया है और धोने के बाद थोड़ी देर रख देंगे और इसका सारा पानी निकल जाता है। अब हमें इस पत्ते का एक रोल बनाना है। तो उसको बनाने के लिए एक हम स्लरी तैयार करेंगे, जो कि थोड़ा सा गाढ़ा होगा, जो कि बेसन और पानी से बनाएँगे। तो जैसे आटा घोलते हैं उस तरीके से हम घोल लेंगे, ठीक है। और इसके बाद जो सबसे बड़ा पत्ता होगा उसको हम सबसे नीचे रखेंगे और ऐसे करके चिपकाते जाएँगे। तो देखिए इसी तरह से जो सबसे बड़ा पत्ता होगा उसको सबसे नीचे रखिएगा और आप एक के ऊपर एक पत्ते को और ऐसे बेसन लगाते हुए हमें बस चिपकाना है। तो जितना सारा पत्ता रहेगा सारा हमको इसी तरह से तरीके से जो सबसे बड़ा है उसको सबसे नीचे और छोटे को ऊपर करते जाएँगे। तो देखिए इस तरह से मैंने चिपका लिया है और इसके बाद इसके साइड को भी हम अच्छी तरह से मोड़ देंगे, क्योंकि हमें इसका एक रोल बनाना है। तो इसका हमें टाइट हाथ से एक रोल बनाना होगा, क्योंकि अगर रोल हमारा जो है वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो गया तो जो हमारा जो पकौड़ा है ना वो सही से हम काट नहीं पाएँगे, सारा खुल जाएगा। तो इसीलिए इसको एकदम हमको टाइट करते हुए इसको चारों दोनों तरफ से पकड़ के और ऐसे करके रोल बनाना है, थोड़ा सा टाइटली, ठीक है। तो बस आराम से हो जाता है, बहुत ज़्यादा झमेला नहीं लगता है, थोड़ा सा पेशेंस के साथ करना पड़ता है, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हो गया। और इसके बाद बेसन हमें अच्छी तरह से लगा के इसको चिपकाना है। तो हमारा जो रोल है देखिए बन के तैयार हो गया। तब इसे हम दो पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। इसके बाद हम इसे काटना है। तो यहाँ पर देखिए आपको जितना बड़ा पीस चाहिए उस हिसाब से आप काट लेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से मैंने काट लिया है। और इसके बाद भी काटने के बाद हमें इसके आगे पीछे दोनों तरफ थोड़ा सा बेसन का जो हमारा घोल है उससे हम कोट कर देंगे। तो हमारा जो ये जो पूरा अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। अब इसको जब हम फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल खुलेगा नहीं। तो देखिए इस तरह से हम कर लेंगे। तो इस तरह से सब हो गया है। देखिए ये इस तरह से सारा हम मैंने बना लिया है। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने सरसों का तेल तेल का इस्तेमाल किया है। तो तेल हमारा गर्म हो गया है और इसमें हम सारा डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है और अब इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये जो है अच्छी तरह से सुनहरा ना हो जाए। तो देखिए ये बहुत अच्छी तरह से हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि ये पत्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो हमारा जो ये पकौड़ा है बहुत आसानी से फ्राई हो जाता है, बहुत टाइम नहीं लगता है, पाँच मिनट में हो जाता है। तो देखिए हो गया है ये। तो हम इसे पलट देंगे और इसके बाद इसे हम फ्राई होने देंगे। तब तक चलिए हम मसाला रेडी करते हैं। तो इसमें जो हम मसाला डालेंगे वो हम अदरक, लहसुन और यहाँ पे प्याज, मैंने दो बड़े प्याज को काट लिया है। और इसमें हम थोड़ा सा साबुत सरसों डालेंगे, पीला सरसों, और थोड़ा सा जीरा डालेंगे।
और बस इन्हीं चीज़ों से हम एक पेस्ट बना लेंगे और इसके बाद बस इसी पेस्ट का इस्तेमाल इसमें हम करेंगे। तो चलिए अब हमारा जो पकौड़ा है वो अच्छी तरह से दोनों तरफ़ फ्राई हो गया है। देखिए यहाँ पे कितना सुंदर सुनहरा हो गया है। तो अब हम इस टाइम पे सारे पकौड़ों को निकाल लेंगे और इसी तरह से जो भी पकौड़ा है और हम सारा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये कितना बढ़िया लग रहा है, इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो चलिए अब हम मसाला रेडी करते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेज़ पत्ता दिया, थोड़ा सा पाँच फ़ोरन और इसमें जो मसाला मैंने ग्राइंड करके रखा था उसे हम डाल देंगे। और इसे मसाला को थोड़ा अच्छे से लो फ्लेम पे हमें पकाना है क्योंकि इसमें प्याज भी है, प्याज का पानी अच्छे से सुखाना है। इस पर यहाँ पे मैं सूखे जो मसाले हैं उसे भी मैं ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने सूखे में हल्दी, धनिया और मिर्ची गुड़ा का यूज़ किया है तो मैं मिर्ची बाद में दूँगी। इतना अभी मैं डाली हूँ। अब इसे मैं अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब इसके साथ भी इसके साथ ही हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। नमक आप जितना ग्रेवी रखिएगा उस हिसाब से डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और अब इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है क्योंकि मसाला जलना नहीं है और प्याज को अच्छी तरह से भुनना भी है। तो यहाँ पे मैं इस टाइम पे सूखा जो लाल मिर्च है वो भी मैं ऐड कर दूँगी। तो हमारा मसाला जो यहाँ पे वो सिक्सटी परसेंट जो है फ्राई हो गया है, बट मसाले को और भी हमें लो फ्लेम पे पकाना है जाकि ताकि इसका जो पानी है वो अच्छी तरह से सूख जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा मसाला जो है वो एकदम अच्छी तरह से भून गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम पानी डाल देंगे। तो हमें जितना ग्रेवी रखना है उसी हिसाब से पानी डालेंगे। तो हमें यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखना है, तो इसीलिए मैंने पानी डाल दिया। अब इस पानी में एक उबाल आने तक हमें इसको पकाना है। तो देखिए हमारे यहाँ पे एक उबाल आ गया है और इसमें तो अब यहाँ पे मैं आ, हमें इसमें इस कुछ खट्टा डालना होगा। तो इसके लिए मैंने इस्तेमाल किया है इमली, जो कि मैं भिगा के रख दी थी इसको अच्छी तरह से। इसमें आप आमचूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इमली जो है वो बहुत सही रहता है क्योंकि ये जो हमारा पकौड़ा है ना पत्ता, अरबी का पत्ता बहुत ही खुजली होता है गले में, तो इसलिए आप इसमें इमली का यूज़ करेंगे तो वो खुजली जो है वो बिल्कुल ही नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद एक उबाल आ जाने के बाद जो हमारा पकौड़ा हमने बना के रखा था, हम सारे पकौड़े को ऐड कर देंगे और इसके बाद हल्के हाथ से थोड़ा सा हम इसे डिप कर देंगे और इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस इसके बाद पाँच मिनट हमें इसे खुले में पकाना है। हमें इसे ढकना बिल्कुल नहीं है, ढक देने से टूट जाएगा। बस पाँच मिनट इसे हमें पकाना है और इसके बाद जो हमारा ये सब्जी है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। और आप एक बार इसको ट्राई करके देखिए, आप मछली खाना भूल जाएँगे, ये इतना टेस्टी लगता है और ये एक बिहार का फेमस रेसिपी है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए। चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ ये कितना अच्छा हुआ था, ये बिल्कुल नहीं टूटेगा और ये बहुत सॉफ्ट हुआ था, एकदम मुंह में घुल जाने वाला ये सब्जी बना था।
तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो आप लोग ट्राई करिए और चावल के साथ इसको खाइए। चावल के साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिए और अगर अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरे वीडियो को शेयर करिए। एंड ऐसे ही देखते रहिए मेरे वीडियो को, ढेर सारा प्यार दीजिए।
फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।